इस फ्लैट में बिना दिये ऐसा कमरा जिसमें जेल भी और बेल भी है तयार जो भी इस घर में रहेगा उसका चलेगा अपना कानून सजा मिलने पर होगी जेल कमरे का करायर सुन उड़ जाएंगे होश अपार्टमेंट के नाम पर ये धोका हो गया जेल जाने की बात आये तो एक बार इंसान डरने लगता है लेकिन आज कल फैशन के दौर में जेल को घर बना दिया जाएगा इसका अंदाज़ा शायद किसी को रही था एक ऐसा घर बनाया गया जिसके भीतर जेल है आखरकार अब आप सोच रहे होंगे कि घर के अंदर जेल क्यों बनाए गई क्या इस घर का अपना अलग मामला है या यहां पर अपना अलग कानून चलता है इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस खबर में मिल जाएंगे लेकिन उससे पहले ज़रा इस आईडिये पर बात कर लेते हैं जिसने भी इस घर का निर्बान कराया यहां पर लोग रहेंगे परिबार रहेगा एक दूसरे के दुख सुख की बाते होंगी आखरकार फिर उस घर में जेल बनाने के जरूरत क्यों पड़ी ऐसा घर आज सक कभी नहीं बना था एक घर के भीतर ही जेल बना दी जाए लेकिन इसका अलग मामला है जब इसकी गहराई में हम जाएंगे तो आपके पैरोतरे जमीन खिसक जाएगी तो चलिए हम बताते हैं पुरा माज़रा क्या है नर्मान करने बालों ने इसमें दिमाग क्यों लगाया कि इस घर के भीतर जेल रहना जरूरी है तो उसके पीछे की वज़ा बहुत रोचक है आज हम अपने रिपोर्ट में यही खुलासा करने वाले हैं जिसके बारे में आप जानने वाले हैं हाई राइस बिल्डिंग्स में आज कल स्टूडियो अपार्टमेंट का जमाना चल रहा है यानि एक ऐसा कमरा जिसके एंट्री दरवाजे पूरी तरह से अलग हो जिसमें जाने और आने बालों के लिए किसी दूसरे की परिशानी न हो लेकिन इस शक्स ने जो कमरे में जेल बनवाई उसे स्टूडियो अपार्टमेंट नाम दे रहा है हैरानी की बात ये है कि जेल जैसे कमरे में भला कोई कैसे रहेगा क्या जानबूच कर ऐसा कमरा बनाए गया है या इसके पीछे कोई प्लान नहीं है क्योंकि जेल जैसे कमरे में रहने का मतलब ये है कि सब कुछ क्लियर है किसी तरह की किसी को प्राइवेसी नहीं मिलेगी दरसल ब्रिटेन में डुडले शेहर में एक पुलिस स्टेशन को ट्रांसफर कर दिया गया अब उस जगहा को एक स्टूडियो अपार्टमेंट में बदल दिया गया जो अपने खास दुक और फीचर की वज़े से इंटरनेट पर वाइरल है रिपोर्ट्स के मताबिक 2017 में वहां पुलिस स्टेशन हटने के बाद इससे फ्लाइट के ब्लाउक में बदल दिया गया इसका विग्यापन देनेवाले स्टेशन ने बताए कि इससे हाली में रिनुबेट करा गया और ये एकदम नया स्टूडियो अपार्टमेंट है इसका कराया 77,000 रुपे महिना है इसमें हर सुविधा मौझूद है इसकी वुडन फ्लोरिंग और सफेद दिवारे हैं मौडन किचन, बातरूम, लिविंग रूम, डाइनिंग रूम या बड़ा बैडरूम है इसमें इंटर कॉम की सुविधा भी मौझूद है हलनकि अपार्टमेंट बिल्कुल खाली है और यहां रहने वाले किरायदार को ही सारा समान खुद लाना होगा खास बात यह कि इस कमरे को रेनुबेट करने के बाद भी जेल को नहीं अटा गया यानि जहां पुलिस थाना था, वहां अब बिल्डिंग बना दी गई लोग कह रहे हैं कि यह बच्चों को बंद करने के काम आएगा तो किसी का कहना है कि पालतू जानवरों को बंद कर सकते हैं लेकिन सवाल है कि जिसने भी दिमाग लगाया उसके दिमाग में क्या आइडिया आया होगा